CityLive, a platform to sharing your thoughts.
जितना पुराना और ऐतिहासिक है जयपुर शहर, उतना ही पुराना और ऐतिहासिक है एम आई रोड बाज़ार। दिवाली पर एम आई रोड बाज़ार यहाँ आने वाले देश विदेश के पर्यटकों के साथ शहरवासियों के आकर्षण का केंद्र होता है, क्योंकि यहाँ पर दिवाली पर एम आई रोड बाज़ार व्यापार मंडल की ओर से विशेष सजावट की जाती है पूरे बाज़ार की, यहाँ की दुकानों की। यहाँ पर दिवाली पर आने वाले ग्राहकों के लिए शॉपिंग के साथ-साथ आकर्षक ऑफर और सजावट का लुत्फ उठाने का मौका मिलता है। इस बार भी एम आई रोड बाजार व्यापार मंडल की ओर से इस बाजार की विशेष सजावट की जा रही है। और M I road Vyapar Mandal के महामंत्री सुरेश सैनी हमारे साथ हैं, इनसे बात करते हैं। सुरेश जी, क्या तैयारी है इस बार दिवाली फेस्टिवल की?
सबसे बड़ा बाज़ार mirza ismail road और उस पर दीपावली की सजावट की तैयारियां सबसे पहले चालू हो गई हैं। ये फेस्टिवल आठ दिन का होगा, शानदार सजावट होगी। छः हमने एंट्रेंस द्वार बनाए हैं, चार Panch Batti पर हैं, एक गवर्नमेंट हॉस्टल है, एक अजमेरी गेट है। और आकर्षण का केंद्र होगी Panch Batti, जो जयपुर शहर के लिए देखने की बात होगी। दूधिया रोशनी के अंदर एम आई रोड जगमगाएगा और एक देखने की नई चीज़ मिलेगी कि हर पोल पर कुछ अलग चीज़ मिलेगी। थीम अलग-अलग ली है, कलरफुल ली है, pinkcity पिंक कलर के अंदर जिस तरह की रोशनी होगी वो एक अलग पहचान बनाएगा एम आई रोड।
अच्छा, यहाँ पर, अ, केवल शॉपिंग के लिए शहर के लोग ही नहीं आते, बल्कि प्रदेश भर से लोग दिवाली पर खरीदारी करने आते, साथ ही देश विदेश के पर्यटक भी आते हैं इस सीज़न में, तो उनको ध्यान में रखकर भी क्या तैयारियां की जा रही हैं?
आ, देखिए, हम अपना व्यापार करते हैं, लेकिन ये व्यापार जब दिवाली पर सस्ता है बाज़ार तो एक रूप में सस्ता है और उसको देखने के लिए देश विदेश के लिए लोग यहाँ आते हैं, टूरिस्ट बहुत ज़्यादा आते हैं। उसकी तैयारियाँ हमने इस तरह से की है कि उनके लिए एक स्पेशली कि सबसे बड़ी सफाई पे हमने विशेष तौर पर ध्यान दिया है कि जयपुर शहर आए और साफ़ सुथरा एम आई रोड, क्योंकि इससे पहले भी हमने निगम से तीन चार पुरस्कार जो पहले रूप में फर्स्ट मिला है वो एम आई रोड को ही मिला है। तो हमारा सबसे पहला तो एक ये रहेगा कि एम आई रोड साफ़ सुथरा रहे, प्लास्टिक मुक्त रहे।
सूबे में सरकार चाहे किसी की भी हो, लेकिन दिवाली पर जो लाइटिंग होती है उसका स्विच ऑन जो भी मुख्यमंत्री होते हैं वो आते हैं और करते हैं। क्या इस बार भी इस तरह की कोई तैयारी है?
निश्चित तौर पर सरकार कोई भी हो, लेकिन चीफ मिनिस्टर्स, मुख्यमंत्री राजस्थान का, वो Panch Batti पर आकर स्विच ऑन करते हैं। ये परंपरा हमारी आज की नहीं, 2005 में जब हमने पहली शुरुआत की थी एम आई रोड पर, तो भी मुख्यमंत्री का पधारना यहाँ हुआ था। वसुंधरा राजे जी यहाँ हर साल आती है, 5 साल सरकार चलाते हैं तो 5 साल आते हैं। गहलोत साहब के लिए भी जहाँ वो बाज़ार में नहीं आना, नहीं आते थे, जोधपुर ज़्यादातर रहते थे, लेकिन पिछली सरकार में हमने उनको निवेदन किया तो वो सहपरिवार पधारे। इस बार भी माननीय मुख्यमंत्री जी अशोक गहलोत जी स्विच ऑन करने पधारेंगे। हमने उनको आमंत्रित किया है और निश्चित तौर पर हमारा आमंत्रित उन्होंने स्वीकार भी किया है।
पर इस बार हम कुछ हटके और पिछले सालों से खास कर रहे हैं ताकि ये आकर्षक का केंद्र बन जाए, क्योंकि इस बार हमने सारा नया सिस्टम चालू किया है। जितने भी बाज़ारों को सजाया जा रहा है, आधुनिकतम तकनीक से सजाया जा रहा है, अच्छी बिजली की व्यवस्था की गई है और पिछले सालों से भी इस साल बहुत ज़्यादा हम लोगों को आशा है कि काफ़ी पर्यटक भी आएंगे और जयपुर वालों को भी जयपुर एम आई रोड पर आने पर काफ़ी आनंद आएगा।
और हमने इस बार विशेष तौर पर नाइट बाज़ार के तौर पर हमने इस बाज़ार को धनतेरस के दिन पूरा रात बाज़ार खुला रहेगा एम आई रोड, शानदार ज्वेलरी की खरीदारी होगी। इसके अलावा खाने पीने के लिए भी मैं बताऊं, अच्छे रेस्टोरेंट्स यहाँ हैं, लोग यहाँ आना पसंद करते हैं। तो इस बार का जो सीज़न है, हम उम्मीद करते हैं पिछले और सालों का भी रिकॉर्ड तोड़ेगा और उम्मीद हमेशा रहनी चाहिए और उम्मीद के साथ हम अपने ज़िंदा हैं। तो हम चाहते हैं कि इस बार का जो कारोबार है पिछले साल के हिसाब से 10-15% ज़्यादा होगा।
तो ये हैं M I Road Vyapar Mandal के महामंत्री सुरेश सैनी, जिनके नेतृत्व में एम आई रोड पर दिवाली शॉपिंग की तैयारियां की जा रही हैं। जाहिर सी बात है, इन तैयारियों के साथ एम आई रोड पर शॉपिंग के लिए कस्टमर एक अलग ही अनुभव महसूस करेंगे और इसके लिए यहाँ सभी सुविधाएं, सभी तरह की तैयारियां इन दिनों की जा रही हैं। कैमरामैन मोहन सिंह के साथ BK Sharma, CityLive, Jaipur.
CityLive, a platform to sharing your thoughts.